मेरा खड़ा होना बंद हो गया है, मैं क्या करूँ? कई पुरुषों को इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम हो जाती है, जिसकी वजह से वो या तो डिप्रेस हो जाते हैं या फिर वो वाइग्रा जैसी गोलियां खाने लगते हैं। लेकिन इन दोनों ही केसेस में आपकी कंडीशन बद से बदतर होती जाती है। इसलिए ही सबसे पहले आप अपनी बॉडी को समझिए। देखिए, आपका पीनस नॉर्मल स्टेट में ऐसा होता है और इसमें ब्लड फ्लो भी कम होता है, जिसकी वजह से ये ढीला होता है। और ये जो पीनस में मसल्स होती हैं, इन मसल्स में ब्लड ना पहुंचने की वजह से पीनस स्पॉन्जी होता है, यानी ढीला होता है। लेकिन जब एक पुरुष पोर्न देखता है या फिर सेक्स के बारे में सोचता है, तब पुरुष का ब्रेन सेक्स हार्मोन रिलीज करता है, जिसकी वजह से इम्पल्स क्रिएट होता है और इम्पल्स की वजह से पीनस की मसल्स में ब्लड फ्लो इंक्रीज हो जाता है। मतलब पहले जिन मसल्स में ब्लड नहीं था, उन मसल में ब्लड पहुंच जाता है और जिसकी वजह से आपका पीनस इरेक्ट हो जाता है, यानी खड़ा हो जाता है। और दोस्तों, अभी जो मैंने आपको समझाया, ये पीनस का खड़ा होने का एकदम बेसिक मैकेनिज्म है। अब देखिए, जब आपका पीनस इरेक्ट यानी खड़ा नहीं हो पाता, उसका कारण बस एक ही होता है और वो है आपके मैकेनिज्म का ठीक से काम ना करना। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप वायग्रा ज़्यादा खाते हो तो आपके शरीर की काम करने की ताकत ही खत्म हो जाती है, क्योंकि जिन हार्मोन्स को पहले आपका ब्रेन यानी दिमाग रिलीज करता था, वो अब वायग्रा से मिल जाते हैं, जिसकी वजह से आपके ब्रेन ने हार्मोन्स का प्रोडक्शन ही बंद कर दिया है और जिसकी वजह से आपका नेचुरली इरेक्ट होना भी बंद हो गया है। इसके अलावा आजकल पीनस का खड़ा ना होने का सबसे बड़ा कारण होता है स्ट्रेस और टेंशन। देखिए, ऐसा भी हो सकता है कि जब आप अपनी पार्टनर के साथ सेक्स करने जाते हो तो आप ज़्यादा सोचने लगते हो और अपने सेक्स टाइम को लेकर टेंशन लेने लगते हो, जिसकी वजह से आपका ब्रेन सेक्स हार्मोन रिलीज नहीं करता और आपके पीनस तक ब्लड नहीं पहुंचता और फिर आपका पीनस पहले जैसे ही ढीला रह जाता है। तो दोस्तों, इसलिए ही सेक्स करने से पहले ज़्यादा टेंशन ना ले। ये कोई एग्ज़ाम नहीं है जिसमें आपको टॉप करना है, बल्कि सेक्स तो एक बहुत ही आम चीज़ है जिसको लोगों ने बहुत कॉम्प्लिकेटेड बना दिया है। और दोस्तों, अगर आप अपना पीनस अच्छी तरह इरेक्ट करना चाहते हो तो इसमें आपको एक चीज़ और करनी चाहिए और वो है Kegel exercises. Kegel exercise perform करने से आपके नीचे के एरिया में ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज होता है, कोई ब्लॉकेज होती है वो खुल जाती है और इसके और भी कई बेनिफिट्स होते हैं। तो इसलिए ही आपको जो आपकी स्क्रीन पर कीगल एक्सरसाइजेस से रिलेटेड वीडियो नजर आ रही है, वो वीडियो आप ज़रूर देखिए।